में आख्याओं आज में आपको नारेल और दूस से मिखाई बनाने का तरीका बताऊंगी यह मैंने डैसुग्राम नारेल कान बुड़ा लिया है और ये 200 ग्राम PCV सक्कर है, चीनी ली है, नारेल के अकोडिंगी लेनी है, और ये एक प्याला दूद, और एक बड़ा चम्मर्स मिल्क पोडर, ये हमने 4 समागरी ली है प्रहले हम दूद को गरम करेंगे, अब हम इसके अंदर सक्कर को रेक करेंगे, अच्छे से मिल्क कर लेंगे, हमें सक्कर घूलने तक इसको उबालना है, अब हम एक कड़ाए लेंगे, हम इसके अंदर नारियल की बूरे को सेख लेंगे हम इसको अच्छे से सेखना है हम इसको दो मिट के लिए ऐसे ही सेखते रहेना है अब हम इसके अंदर मिल्क पोडर एड कर देंगे इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दोनों को एक अकोडिंग करके सेखते रहेंगे दोनों अच्छे से मिक्स हो रहे हैं हमें इन दोनों को प्राइब करते मतलब सेखते हुए दो मिट हो गए अब हम इसके अंदर दूद को एट कर देंगे यह वह वाला दूद है जो हमने बोईल के आता है सटकर डालके चीनी को एट करके अगर आपको दूद थोड़ा ज्यादा लगे थोड़ा पतला लगे यह मिक्सर तो इसमें उपर से आप नाजिल का बूरा एट कर सकते हैं एक चमल देती घी यह इसके अंदर एक कर देंगे तो कि अच्छी पर करेंगे यह देखे सब अच्छे से तयार होगे यह हमने एक प्लेट लिए इसके अंदर हम गी डालके तो अच्छे से फेला देंगे और अब हम इस मिसर को तयार करेंगे हमने आदा इसको इसे रखना है और आदा के अंदर हमने फ्रूट कलर मिलाएंगे यह देखे हम इस तरह से जमा लिया है अब जो हमारा वादा वाला रखा है हम इसके अंदर फ्रूट कलर एट कलर एट कर देंगे इसको अच्छे से कर लेंगे तो कि इस तरह से बनके यह तयार हो गया है अब हम इसको क्या करेंगे इसके उपर लगा देंगे जिससे हमारी मिठाई दो कलर के हो जाएगी दिखने में भी और खाने में भी एक दिम स्वादिश्ट रगेगी हम ने इसके उपर चानी का वर्क लगा दिया है अब हम कट कर लेंगे बनाने में आसान और कुछ ही मिन्टों में बन जाने वाली ये मिठाईए आप भी से जरू ट्राइक कीजिए हम इस तरह से कट लगा लेना इन सब कर यह मारी मिठाई बन गई है अब हम इसको प्लेट में यह देखें हमारी मिठाई कितनी अच्छी सॉफ्ट बनी है आप भी बनें हमारी चेनल